अगर आप पीसी या Laptop यूज़ करते हैं तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से मिलने वाला ये Free Tool ज़रूर होना चाहिए। आपको बस क्रोम ब्राउज़र पर जाना है, सर्च करना है pc manager और जो फर्स्ट लिंक आएगा वो होगा माइक्रोसॉफ्ट की साइट का ऑफिशियल लिंक, उस पर आप क्लिक करेंगे। साइट ओपन होगी और यहाँ पर आपको बटन मिल जाएगा डाउनलोड, इसे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड होने के बाद आपको ऐसे सेटअप मिल जाएगा जिस पर आप डबल क्लिक करेंगे और इसे ओपन कर लेंगे, इंस्टॉल करेंगे इसे। आपको इसे एक्सेप्ट करना है, I accept and click install. आपके पीसी में pc manager अब इंस्टॉल हो जाएगा। इससे आपको बहुत से फ़ायदे होने वाले हैं। इससे आप अपने पीसी या Laptop को बूस्ट कर सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छे से वर्क करेगा और साथ ही टेम्प्रेरी फाइल्स भी क्लीन कर सकते हैं। उनके लिए अलग से आपको कभी कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ता है, सी क्लीनर या इस तरह का कुछ भी, वो अब आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सब काम बस यही करेगा pc manager. इसे इंस्टॉल होने दीजिए, एक मिनट से भी कम वक्त लेगा ये इंस्टॉल होने में और आपके पास यहाँ आ जाएगा लॉन्च नाउ। क्लिक करेंगे और इसे लॉन्च करेंगे। अब देखते हैं ये वर्क कैसे करता है और क्या-क्या फैसिलिटी हमें मिलती है, क्या फीचर मिलते हैं हमें। अब pc manager ओपन होने पे कुछ ऐसा नज़र आता है। ये आपको मेमोरी यूसेज बता रहा है और टेम्परेरी फाइल्स जो कि जीरो किलोबाइट है। अगर आप चाहें तो इसे यहाँ से बूस्ट भी कर सकते हैं। जैसे ही आप बूस्ट पर क्लिक करते हैं ये टेम्परेरी फाइल्स को यहाँ से क्लीन कर देता है। हेल्थ चेक आप यहाँ से देख सकते हैं, अपने पीसी की हेल्थ यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। स्कैनिंग के बाद ये आपको बता सकता है आपके पीसी की हेल्थ या आपके Laptop की हेल्थ कैसी है। और कुछ ही मिनटों में इसने मेरे Laptop को स्कैन करके मुझे डिटेल दे दी और मैं इसे चाहूँ तो क्लीन कर सकता हूँ प्रोसीड पर क्लिक करके। और अब ये उन टेम्परेरी फाइल्स को क्लीन कर देगा एंड it's done. Done पर क्लिक करते हैं, वापस जाते हैं। यहाँ मिलते हैं आपको और भी कई ऑप्शन जैसे कि storage management, process management and startup apps. इसके जरिए आप अपने पीसी या Laptop को थोड़ा और फास्ट कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको प्रोसेस देखनी है कि बैकग्राउंड में कौन-कौन सी ऐप्स चल रही है तो वो आप यहाँ से देख भी सकते हैं और उन्हें एंड भी कर सकते हैं, यहाँ से उनकी प्रोसेस स्टॉप भी कर सकते हैं। या आप चाहें तो इसकी स्टार्टअप स्पीड बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपका पीसी जब स्टार्ट होता है तो वो कितना टाइम लेता है स्टार्ट होने में, तो वो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और यह आपको दिखा देगा कि आपका पीसी या Laptop जब स्टार्ट होता है तो उसके साथ-साथ और कौन सी एप्लीकेशन, कौन सी सॉफ्टवेयर साथ में स्टार्ट हो जाते हैं। और यहाँ से आप अननेसेसरी ऐप्स या सॉफ्टवेयर्स को आप ब्लॉक कर सकते हैं, उन्हें ऑफ कर सकते हैं ताकि वो अपने आप ऑन ना हो और मेरा पीसी ज़्यादा जल्दी स्टार्ट हो जाए। तो यहाँ से अननेसेसरी सर्विस को आप ऐसे ऑफ कर देंगे और अब वो सर्विस ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होगी और मेरे पीसी को जल्दी स्टार्ट होने में कुछ हेल्प मिलेगी। स्टोरेज मैनेजमेंट में जाते हैं तो यहाँ भी आपको डीप क्लीन का ऑप्शन मिलता है। ये डीप क्लीन करेगा, जंक फाइल्स को रिमूव करेगा। मैनेज लार्ज फाइल्स यानी कि लार्ज बड़ी फाइल्स हैं वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, इससे बता के कि आपको कितनी बड़ी फाइल्स यहाँ पर मैनेज करनी है। आप बैक जाएंगे तो यहाँ से आप अनवांटेड ऐप्स को अनइंस्टॉल कर सकते हैं, स्पेस बचा सकते हैं। तो ये है आपके पीसी या Laptop के लिए एक free tool, free pc manager.
जो टास्क मैनेजर का भी काम करेगा और जंक फाइल्स को हटाने के लिए आपको अलग से कोई सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। सब चीज़ एक ही जगह, वो भी बिल्कुल फ्री में।